प्यारे बच्चों, आज हम आपकी क्लास फोर्थ की इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है अ थैंक यू प्रेयर, इसको हम रीड करेंगे। बच्चों ये पोयम है, तो इसमें बच्चों पहले लिखा हुआ है डिस्कस। आपकी बुक यहाँ पर दी हुई है सामने। बच्चों हम इसके वर्ड मीनिंग करेंगे और जो इसकी हिंदी होगी वो करेंगे। तो यहाँ पर समरी और ट्रांसलेशन इन हिंदी है, तो आपको पहले तो क्या करना है, इंग्लिश में पोएम को रीड करना है। उससे पहले हमें कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। जैसे फर्स्ट है, what do you say to your friend when he she help you. आप क्या कहते हैं अगर आप, जब आपका कोई फ्रेंड आपकी हेल्प करते हैं तो आप क्या कहते हैं उसको बदले में? थैंक यू, थैंक यू कहते हैं ना। अब बच्चों सेकंड क्वेश्चन है, what thing do your mother and father do for you. आपके माता पिता आपके लिए क्या कार्य करते हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, what should we say to our parents for the thing they give to us. अब हमें क्या कहना चाहिए अपने पेरेंट्स को? पेरेंट्स का मतलब था मम्मी पापा, माता पिता। जब वो हमें चीजें देते हैं, वस्तुएं देते हैं, तो हमें क्या कहना चाहिए पेरेंट्स को? Thank you. नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ बच्चों, what should we say to God for the things he gave to us. अब हमें गॉड को, भगवान को क्या कहना चाहिए जिन्होंने हमें इतना कुछ दे रखा है, तो हमें भगवान को भी क्या बोलना है? थैंक यू। तो हमारे चैप्टर का नेम यही है ना, अ थैंक यू प्रेयर। तो चलिए बच्चों पोएम को रीड करते हैं। Let's read the poem. बच्चों फर्स्ट लाइन है, for milk to drink and food to eat, for eyes and ears and hands and feet, thank you God. तो इसमें बच्चों जो वर्ड मीनिंग है, देखिए, फोर का अर्थ होता है के लिए, ड्रिंक का अर्थ होता है द्रव पदार्थ पीना। आप जो वाटर पीते हैं, मिल्क पीते हैं, तो जब कोई लिक्विड चीज हम पीते हैं तो उसके लिए क्या वर्ड यूज होता है? ड्रिंक। एंड, एंड का अर्थ होता है बच्चों और, फूड का मतलब होता है खाना या भोजन, ईट मतलब खाना जो हम खाते हैं, आईज का मतलब आंखें, ईयर्स का मतलब होता है कान, हैंड्स का होता है हाथ, फीट का अर्थ होता है पैर, थैंक का मतलब होता है किसी को धन्यवाद बोलना, आभार प्रकट करना। कोई हमारा काम करता है तो बदले में हम थैंक्स बोलते हैं, थैंक यू बोलते हैं। अब गॉड, गॉड का अर्थ होता है परमेश्वर, परमात्मा, भगवान, ईश्वर, ठीक है। अब बच्चों हमने जो लाइन रीड की थी, for milk to drink and food to eat, for eyes and ears and hand and feet, thank you God. परमात्मा के लिए द-, प्रति आधार, आभार प्रकट करते हैं कि वे हमें पीने के लिए दूध, खाने के लिए भोजन देते हैं। उन्होंने हमें आंखें, कान, हाथ और पैर दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ ना, फॉर मिल्क टू ड्रिंक, पीने के लिए दूध दिया है, एंड फूड टू ईट, खाने के लिए खा भोजन दिया है, फॉर आईज, आईज दिए, एंड ईयर्स दिए, कान दिए, एंड हैंड्स दिए, हाथ दिए, एंड फीट मतलब पैर दिए। थैंक यू गॉड। तो इसके लिए हम थैंक यू बोल रहे हैं गॉड को, भगवान का आभार प्रकट कर रहे हैं, भगवान को थैंक यू बोल रहे हैं। नेक्स्ट है बच्चों, for mother, for father and their care, for our house and cloth to wear, thank you God. तो बच्चों मदर का मतलब होता है माँ या जननी, माता, मम्मी। फादर का अर्थ होता है पिता, पापा। अब आर का अर्थ होता है हमारा, हाउस का अर्थ होता है रहने का मकान जहाँ हम रहते हैं, एंड क्लोथ का अर्थ होता है बच्चों पोशाक, कपड़े जो हम पहनते हैं। वियर मतलब पहनना और केयर का मतलब होता है देखभाल, ठीक है। For mother, for father and their care, परमेश्वर को, अब जो ईश्वर है, भगवान है, उसको माता पिता, जिन्होंने हमें माता पिता दिए है, एंड देयर और उनकी देख रेख, वो माता पिता दिए जो हमारी देख रेख करे। अब भगवान खुद तो आ नहीं सकते, तो भगवान ने अपनी जगह क्या भेज दिए, मम्मी पापा भेज दिए, ठीक है। अब मम्मी पापा हमारी कैसे देखभाल करते हैं आपको पता ही है। तो मम्मी पापा को भगवान भी कहा जाता है, पता है ना आपको। तो धन्यवाद दिया गया परमेश्वर को जिन्होंने हमें माता पिता दिए जो हमारी केयर करते हैं, देखभाल करते हैं। फॉर आवर हाउस और हमारे घर, क्लोथ टू वियर पहनने को जो पोशाक दिया है, थैंक यू गॉड, उसके लिए भगवान को धन्यवाद देते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, for friend with whom I run and play, for sun and rain and night and day, thank you God. तो बच्चों फ्रेंड्स का अर्थ होता है मित्र, दोस्त, विद का अर्थ होता है साथ, होम, होम का मतलब होता है जिसे, जिसको या जिसने, जिनके, रन का मतलब होता है दौड़ना, प्ले मतलब खेलना, सन होता है सूर्य, धूप या सूर्य की रोशनी, और रेन होता है बारिश, वर्षा, नाइट होती है रात, और डे होता है दिन, ठीक है। अब देखो बच्चों, फॉर ऑल द, ये रहा बच्चों, for friends with whom I run run and play. अब भगवान को फिर हम धन्यवाद दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं? उन्होंने हमें फ्रेंड्स दिए, दोस्त दिए, उन दोस्तों के साथ हम दौड़ते हैं। आई रन एंड प्ले लिखा ना, मैं दौड़ता हूँ, एंड प्ले एंड खेलता हूँ। धूप, वर्षा, रात, दिन के लिए आभार प्रकट करता हूँ जिन्होंने सन बनाया, सूरज बनाया जिससे हमें धूप मिलती है, बारिश बनाई, पानी मिलता है, एंड नाइट एंड डे बनाए, तो इन सब के लिए मैं ईश्वर को धन्यवाद करता हूँ, आभार प्रकट करता हूँ कि मुझे फ्रेंड्स दिए खेलने के लिए।
For all the things and give to me, help me to always thankful be, thank you God. तो बच्चों ऑल का अर्थ होता है सभी, समस्त भगवान ने जो भी चीजें हमें दी है। थिंग्स का अर्थ होता है बच्चों चीजें, वस्तुएँ। गिव मतलब देना, मी मतलब मुझे। हेल्प का मतलब होता है सहायता या मदद। थैंकफुल होता है प्रसन्न और चिंता मुक्त, और बी का मतलब होता है होना। तो for all the things you give to me, अब भगवान को फिर आभार प्रकट किया गया है, धन्यवाद दिया गया है उन सभी चीजों के लिए जो भगवान ने आपने हमें दिया है। तो भगवान को कहा जा रहा है कि आपने जो चीजें हमें दी हैं उनके लिए आपको थैंक यू, धन्यवाद। Help me to always thankful, मुझे हमेशा प्रसन्न और चिंता मुक्त रखने में मदद करते हो, मुझे कोई टेंशन नहीं देते हो, हमेशा मुझे खुश रखते हो, इसके लिए धन्यवाद किया जाता है भगवान को। Thank you God. तो यहाँ पर भगवान को दिया गया धन्यवाद किन किन चीज़ों के लिए? दूध के लिए जो पीने को दिया, खाने को हमें भोजन दिया उसके लिए थैंक यू. आईज दी, ईयर्स दी, हैंड दिए, फीट दिए, मदर फादर जो हमारी देखभाल करते हैं उसके लिए भी गॉड को थैंक यू बोले। हाउस दिया हमें रहने को, क्लोथ दिए हैं, कपड़े दिए पहनने को, फ्रेंड्स दिए जो खेलने के लिए जिनके साथ हम खेलते हैं, सन दिया है जिससे हमें लाइट मिलती है, धूप मिलती है, रेन दी है, बारिश दी है जिसके हमें पानी मिलता है, नाइट एंड डे भी बनाया है, नाइट को हम सोते हैं, डे को हम वर्क करते हैं, ठीक है। और उन सभी चीज़ों के लिए जो भगवान ने इनके अलावा हमें दिया उनके लिए भी थैंक गॉड. और भगवान हमें हमेशा खुश रखते हैं, प्रसन्न रखते हैं, इसके लिए भी थैंक यू। तो बच्चों नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। और ग्लोसरी जो बच्चों यहाँ पर टू ही वर्ड मीनिंग दिए हुए हैं, बट यहाँ पर जब आपको चैप्टर रीड करवाया गया है तो हर एक वर्ड का मीनिंग आपको हिंदी में बताया गया है। तो आपको क्या करना है, सारे वर्ड मीनिंग जब आप चैप्टर स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले क्या लिखना है आपको, चैप्टर वन, फिर लिखना है चैप्टर का नेम, फिर वर्ड मीनिंग करना है। तो जितने भी यहाँ वर्ड मीनिंग करवाए हमने तो आप वो नोटबुक में एक साथ लिख लीजिएगा। उसके बाद आपको इसकी ट्रांसलेशन लिखनी है हिंदी में और आपको लर्न भी करना है। तो चलिए बच्चों इसी के साथ फटाफट कर दीजिए वीडियो को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब, ताकि इसी तरह से हम आपके अदर सब्जेक्ट के वीडियोस भी लाते रहें। अब बा-, बाकी बच्चों आप प्लेलिस्ट में जाकर आपकी क्लास के जो भी सब्जेक्ट हैं, EVS, math, English and Hindi के अदर चैप्टर है वो भी कंप्लीट है, तो प्लेलिस्ट में जाइए आपको सब मिल जाएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a good day.